इसमें रहने वाली जो ग्राम घंचामपुरा की वस्ती है जहां जोगी परिवार रहते हैं जिनका मुख्य कारे हैं सर पेटी रख के मनहारी सामान बेचना इनकी वस्ती में जो पानी की समस्या है इस पानी की समस्या से अनेकों समस्या जुड़ी है अगर उनको भरगाव पानी तो खाली चले तो मिलगाव तो मिलगाव ना नदी है यह मोरों जिन्दाबाद दीदी सो नदी को जाते हैं पैर क्यों नहीं जा रहा है स्कूल अगरों पैट दरज हो रहा है कोई के खुजली चलेट कोई को दीदाश लग रहा है कोई को सार्दी है कि यह दाग पढ़ चुके हैं कि शरीर खुजली देता है और बुखार भी आ जाता है सर्दी जुखाम बने रहते वो गंदा पानी है तो कभी-कभी वो भी यूज करना पढ़ता जब नलकर नहीं मिलता तो नद्धी पास होए तो ठीक है दो किलो मीटर दूर है दो दो खाकरी नाक के जाते तित्ती कमर कमर बरतन रखके गिर भी जात फटर भी घिर जात बरतन भी फूटत गरी बाद भी कहां से लें कहां से का करें बिलकुल नीचे में नद्धी है उपर चड़क हमोरों के घर है और जा बिलकुल नद्धी है तरते बड़े फात्तार भी हैं तो पहले यहां जो जन्रेटर था हमने खुद देखा है तो वो कहां गया वो ते गिराम पंच यहां सहयाद पुरा पोजी सिर्पंच गी तो वो किस लिए ले गा हैं वो चारा सुपोस ले गाते इस अपसामान के से सरकार अगर हम लोगों को विवस्ता दे रही है और गरीब लोगों की मदद कर रही है तो हमारे पानी चाहिए हमको परिसानी है बहुत जाना है देखने वाले सुरोताओं से अपील करती हूँ कि आप भी मेरे साथ इस समुदाय की मदद करें बलोग वटियागर जिलादमो मध्य परदेश के जो पीएची विभाग अधिकारी है ससी भूई संजी उनका फोन नंबर है नबे अन्ठानवे च्यासट बाउन बासट मैं आर्तिवालमिक ग्राम घंश्यामपुरा वटियागर जिलादमो मध्य परदेश से इंडिया अनहाट के लिए